दोस्तों नमस्कार, 16 फरवरी 2023 की महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करेंगे। टेस्ट कल शुरू हो गए हैं, आप लोगों को डेमो दे दिया है। आज शेड्यूल बता देंगे कि कब कब कौन कौन से टेस्ट होंगे। प्रीलिम्स का एग्ज़ाम नज़दीक है, यूपीपीसीएस का मई में है, तो उसको, और वो भी मिड मई में है, ऐसा भी नहीं कि उसमें भी आपको समय मिलना है, तो समय का सदुपयोग करके अपनी पढ़ाई जारी रखें। बहुत जल्द कैबिनेट बैठक वगैरह हो जाएगी और जो भी है आपका ऑप्शनल वगैरह का वो आपके सामने आ जाएगा, इसलिए बहुत ज़्यादा बोलना सही नहीं है उसके विषय में। आप अपनी तैयारी, विशेषकर अभी प्रीलिम्स की तैयारी करें, ठीक है। मेंस के लिए आपको पर्याप्त समय मिलेगा। स्वार्म दुनिया का पहला पूरी तरह परिचालित ड्रोन सिस्टम है, इसका नाम है Swarm. New space research company ने भारतीय सेना को सौंपा है, इसलिए चर्चा में है। ये सौ ड्रोनों का झुंड है जो दुश्मन पर बहुत सटीकता से, बहुत तीव्रता से वार करने में सक्षम है। कोट ध्यान रखिएगा क्या है, पूछेगा स्वार्म क्या है, तो दुनिया का पहला पूरी तरह परिचालित ड्रोन सिस्टम है। इसको सेना को दे दिया गया, इस तरह से परिचालन में आ गया है पूरी तरीके से यह सिस्टम। कोटा राजस्थान का शहर है, आपको पता है, मशहूर शहर है और दस लाख ही शहर भी है भारत का ये। विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण यहाँ पर किया जाएगा। तरकश ये भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य संयुक्त अभ्यास है, जिसका छठा संस्करण चेन्नई तमिलनाडु में आयोजित हुआ। पहली बार ये तरकश वाले संस्करण में, जो छठा संस्करण है, रासायनिक, जैविक, रेडियोलॉजिकल और परमाणु, chemical, bio, radiological and nuclear, CBRN जिसको सम्मिलित रूप से कहा जाता है, खतरनाक घातक हथियार हैं ये, इनकी संबंधित आतंक प्रक्रिया को शामिल किया गया। इससे किस तरह से लड़ा जाए, ये अभ्यास का एक महत्वपूर्ण भाग था। सीबीआरएन का अगर सबसे हालिया प्रयोग देखें तो 2017 में सॉरिन गैस के रूप में, अर्थात केमिकल वेपन के रूप में सीरिया में हुआ था, ठीक है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, ये बहुत ही महत्वाकांक्षी प्रोग्राम है, ये आएगा ही आएगा परीक्षा में। Five star ten star question है ये, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा 2022 से 2026 तक, कब तक? 2022 से 2026 तक के लिए इसको मंजूरी दे दी गई। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया जाएगा, जो सीमावर्ती गांव हैं, जो सीमावर्ती जिले हैं, उनके विकास के लिए। कहाँ के सीमावर्ती जिले? उत्तरी सीमावर्ती क्षेत्र के विकास के लिए। अब यहाँ पे आप भूल जाइएगा जम्मू कश्मीर, भूल जाइएगा पंजाब, भूल जाइएगा राजस्थान, भूल जाइएगा गुजरात, क्योंकि जब भी बॉर्डर की बात होती है तो पहले हमारा ध्यान चीन की तरफ ना जाकर पाकिस्तान की तरफ चला जाता है, वहीं गड़बड़ हो जाती है।
तो हमको हमारा सबसे नंबर वन दुश्मन चाइना है, पाकिस्तान तो बर्बाद देश है, वो बोली से ही ख़त्म हो जाता है, तो उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करनी है अभी। तो चीन इस समय सबसे बड़ा खतरा है, सबसे बड़ा शत्रु है, तो उसके बारे में ही है। और इंफ्रास्ट्रक्चर को अगर नुकसान, सॉरी, इंफ्रास्ट्रक्चर से कोई अगर नुकसान भारत को पहुंचाना चाहता है विकास करके अपना, चाइना है। तो इसी तरीके से भारत ने बहुत पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की नीति अपनाई कि सीमावर्ती गांवों का, देशों का विकास, जो, जो ज़िले हैं उनका विकास किया जाए, जो राज्य हैं उनका विकास किया जाए, ताकि सुरक्षा सुरक्षा को मजबूत किया जाए, लोगों को संपूर्ण भारत से जो कटे हुए क्षेत्र हैं उनको जोड़ा जा सके, ताकि ज़रूरत पड़ने पर। उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ था, यही कमी थी, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, वहाँ पर हमारी सेनाएँ नहीं पहुँच सकती थी, इसीलिए प्रतिरोध नहीं हो पाया। लेकिन वर्तमान में स्थिति वैसी नहीं है, इतना पर्याप्त हमारे सड़क, हमारे पुल विकसित हो चुके हैं कि रसद और जो ज़रूरी सामग्रियाँ हैं युद्ध सम-, समय में अगर ज़रूरत पड़े तो बहुत आसानी से पहुंचाई जा सकती हैं। वायु शक्ति तो हमारे पास है ही प्रबल वर्तमान में। तो इसी दिशा में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम चीन के साथ लगने वाले जो राज्य हैं उनके सीमावर्ती गांवों को जो चाइना से लगते हैं या बॉर्डर से लगते हैं विकसित करने के लिए शुरू किया गया है। तो चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में ये चलाया जा रहा है। कहाँ कहाँ? लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। छः सौ बासठ गांवों का चयन पहले चरण में किया गया है। अड़तालीस सौ करोड़ रुपए का आवंटन इस योजना के लिए वित्तीय आवंटन किया गया है। ये केंद्रीय मंत्रिमंडल का निर्णय है जिसको कल, अ, जो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर हैं उन्होंने ब्रीफ किया था। विशाखापट्टनम, यहाँ दो दिवसीय ग्लोबल टेक समिट का आयोजन हुआ है। कहाँ पे? विशाखापट्टनम में। ग्लोबल टेक समिट कहाँ आयोजित हुआ? विशाखापट्टनम में। इसके साथ ही ध्यान रखिए कि आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियाँ हैं वर्तमान में, अमरावती, विशाखापट्टनम और कुरनूल। एकमात्र राज्य है तीन राजधानियों वाला। अमरावती विधायी राजधानी, विशाखापट्टनम कार्यकारी राजधानी और कुरनूल न्यायिक राजधानी। अब यहाँ पे प्रश्न मेरा ये है आपसे कि हाई कोर्ट कहाँ है आंध्र प्रदेश का? आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, जिसको लेकर काफ़ी अभी हाल ही में विवाद भी हुआ था। मुंबई राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? मुंबई में हुआ। हिलेरी क्लिंटन पूर्व अमेरिकी विदेश मंत्री हैं। सेवा जो सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन्स एसोसिएशन है भारत का, महिला श्रमिकों के कल्याण के लिए जो कार्य करता है, जिसकी संस्थापक इला भट्ट थी, तो सेवा जो संगठन है, इसके 50 वर्ष पूरे होने के अवसर पर अहमदाबाद में हिलेरी क्लिंटन आई थी भारत में। अहमदाबाद में इन्होंने इस संदर्भ में हुए कार्यक्रम में भाग लिया। इसके साथ ही 50 वर्ष पूरे पूरे होने के अवसर पर 50 मिलियन डॉलर अर्थात 5 करोड़ डॉलर के global climate resilience fund for womens की घोषणा की महिला श्रमिकों के कल्याण के लिए। डब्ल्यूपीएल ये आईपीएल की तर्ज पर वुमेन्स प्रीमियर लीग अब आयोजित होगा 2023 से। कितनी टीमें हैं ध्यान रखिएगा, कुल पाँच टीमें हैं। पहला सीजन 2023 में मुंबई और नवी मुंबई में होगा। स्मृति मंधाना इस बार जो बोली लगी है सबसे महँगी खिलाड़ी बनी है, ठीक है, तीन दशमलव चार करोड़ रुपए में इनको खरीदा गया है। रायाना, अब कौन कौन सी टीमें हैं, पाँच टीमें, इसकी चर्चा मैं कल विशेष रूप से सारी चीज़ें सम्मिलित करते हुए आईपीएल को भी इसमें सम्मिलित करते हुए कल मैं चर्चा कर दूँगा, तो आपको आईपीएल के भी आंकड़े मालूम हो जाएँगे पूरे और डब्ल्यूपीएल के भी आंकड़े मालूम हो जाएँगे पूरे। रायाना बरनवी सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री होंगी। रायाना बरनवी ध्यान रखिएगा, सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री होंगी। मुंबई यहाँ देश की पहली electric double decker AC bus चलेगी। पूछेगा कि देश की पहली electric double decker AC bus कहाँ चलेगी या चल गई, एग्जाम अभी होना है आपका, उसके पहले हो सकता है चल जाए, तो मुंबई में। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।